2026 फिवाब विशुकप तथा 2027 एअपसी एशनकप को दोसरो चरण को पईलो खेल मा सम्मव कई बल्यो टोली यवई बिरुद्ध चारसुने को हार संगा नेपाली रैस्टिफट बल टोली ले यही मंगसीर पाजगाते मंगलबार तोला नात्मक रूप मा आपनों सम्मव को क विशेबस्थोर बारे विशेश सर्चा करने साँ एरप्या विडियो लाई अन्ते सम्मव हैर देनु होला फिफा पिशो का पोईलो छनट मा लाउंच भिर्द दूई एक को एग्रिगेट नतिजा साइध दोसर चरन सम्मा आईपे को नेपाल र शिरलंकालाई चार एकले हराय को यमन बिच मंगलबार पांचो पेट रहने सा आल फिफा पबरेता मा एकसे छपपणों इस्तान को यमन र एकसे तिरत्रों इस्तान को नेपाल बीच ये सगी भाय का चार खेलमा नेपाल ले एक खेल पनी जितना सक्के को साईना ए दुई बीच एक खेलमाने गोल नईत बराबरी मां सक्के को सा पचलो पटक नेपाल ले यमनलाई संदुजार अठार मा एअपसी एसेन का फर राउंड को गुरूप स्टेज मा बेटाएको थियो कतार को एरादानी दोहा आई श्तिद बिन हम्मत रंगसाला मा गुरूप एफ अंतरगत को खेल मा नेपाल यमन चांगा दोही एक को जीनो गोल अंतर ले पराजित हो न पुग्यो नेपाल का लागी फवराड नविक स्रेश्टा ले उत्कृष्ट हेडर गोल गरेका थि यमन विर्दा कुनेपनी नेपाली खेलाडी ले गरेको यो एक मात्र गोल हो बिड़म बना तिने नविक भने यो पटक यमन विर्दा को खेल मा उपलाब्द साइनन यमन विर्दा नेपाल ये निकालेको सवेवंदा उत्कृष्ट नदिजा बनेको गोल रहित बराबरी हो जुन 2019 ताका स्वेशन का अप्चनोट मा आयको थियो ओम फिक्षर मा नेपाल ले हल्चो किस्तित एपीअफ को खेल माइदान मा यमनला सुन्ने-सुन्ने को बराबरी मा इस्तब्द पारेको थियो फिफा बरेतार खेल इस्तरमा खासे तलमाथी नरहयको नेपाल ले यमन बीज भायका पसिल्ला दोई खेल टक्कर टक्कर कोने देखींच देपी अईले पनी इदुबै टोली ट्रांजिस्टनल फेजबार्ट गुजिर रहिको सा नेपाल मा जास्ते यमन को राष्टे फुटबल टोली मा पनी थुप्रय नया अनुआर हरू थपी एका सन निके खराब लए मा देखेको यमन ले पसिल्ला दस खेल मा एक मात्र जित निकालना सके गोशा तो पनी गतम अईना सिर्लंका बिरुद्ध बिश्यकप पईलो छनट चरनको पईलो लेग मा शिर्लंका बिरुद्ध तीन सुन्यको योजित उसले संदोजार उन्नाइस टाका पतार बिश्यकप छनट मा पैलेस्टाइन सांगा निकालेको एक सुन्यको जित पसिया आयको हो पचिला तीन बर्षा पशी पईलो जित निकालना उसलाई 14-14 खेल कूरना परे। एतिका उतार चाड़ाप का बीच यामन को फुटबल टीम ले संदोजार 29 को एफसी एसन कप समेत खेली सके को सा जोन यामनी फुटबल लितियांस कै स्वयबंदा ठोलो उपलाब दी हो। यहारला इसमरन गरणा चाहें 2019 को एफसी एसन कप छनोट में नेपाल समिली चम्म एफ को उपपिजिता बंदाई यामन ले एसन कप मा इस्तान बनाएक हो। उता नेपाली टोली बने पईलो पटक एसन कप खेलने लग्से साई अगी बड़ी राइक टोली हो। किनकी यो पटक जस्तो सुनावला असर नेपाल लाई बाराम बार मिलने चाहें ना। नेपाल लाई मंगल बार जीत बायक कुने पनी बिकल्पा साई न। घ्रिया युद्ध का कारण चनट का सबे खेलरू आफनो घर बायरा खेलिराईको यामन पनी नेपाल बिरुद्ध सहच जीत निकाल दै। अगिलो खेल मा बहराईन चांगा दोई सुन्ने को हार भुलावन चाहांचा। रा दोस्त्रो पटक पुन एसेन कॉप मा चनट होने ओड मा आफुलाई जीबिते राखना चाहांचा। यामन का खेलादेर को कुरागरने भने उसका अधिकांग से खेलादेरु इराक र बहराईन मा बेवसाइक फुटबल खेलने गर्शन। इले देशका लागी आट अंतराष्टे गोल गरी सेके काशन। मंगल बार यामन का इदुई मुक्के फरवाड लाई रोकना नेपाली डिफेंस निके चनाखो फुर्णू परने देखींच। नेपाली खेलाडी अर लाई आपनो वोमग्राउंड को एडवांटेज चा चारी विशेक अप्चनाट मा आपनो पईलो जीत को खोजी मा निस्कादे गर्दा नेपाली टोली शिरुवाती मिनेट देखी नैं यमन बिर्द फूलन अटैक मा निस्काने शा। नेपाल लाई था चा यमन ले बिहभार बहराईन बिर्देको खेलमा दूई गोल अरू उसको डिफेंसिप इरर बाटा कंसीड करेगो चा। नेपाल को घरमा सुन्ने सुन्ने को बराबरी खेले को सा। टिकट लिना का लागे यहारू बिहाना आठ बजे बाटा दसरत रंगा साला गेट मा गायरा टिकट खरीद गरना सकनू नेशा। इस्टाइ बिल्की सादवाजे बाटा सुर उने खेल सके लगते दर्शक को सहचता का निमित्त थापाथली चावेल लगायत पंदर रूट मा चलने बशरू तयार अवस्ता मा रहका सन। दर्शक ले खेल को टिकट देखा आयरा उक्ता बाशरू को निशुल का सेवाली न सकने सन।